Hello students, welcome to Global Online. This is Ankita Sood. So finally HPSET 2024 examination से रिलेटेड एक ऑफिशियल अनाउंसमेंट कर दी गई है जिसमें आप सभी स्टूडेंट्स के लिए एग्जामिनेशन डेट्स भी शेयर की गई हैं। सो, इस वीडियो में हम ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर इस नोटिस को अच्छे से पढ़ेंगे और देखेंगे कि इसमें और भी क्या-क्या इंफॉर्मेशन दी गई है। सो, सबसे पहले हम आ चुके हैं HPPSC की ऑफिशियल वेबसाइट पर एंड यहाँ पर आप देख सकते हो अभी कुछ देर पहले ही ये नोटिस जारी किया गया है जिसमें लिखा है कि tentative schedule for conducting of Himachal Pradesh state eligibility test 2023। So देखो स्टूडेंट्स, ये एक सबसे बड़ी गलत चीज फिर हो चुकी है हमारे साथ, वो ये है कि एग्जामिनेशन का फाइनल शेड्यूल अभी भी ये नहीं शेयर कर रहे हैं। फिर भी देखते हैं आगे क्या लिखा हुआ है, लेकिन उस पर जाने से पहले आपको बता दूं कि एग्जाम में देखिए अभी भी बहुत कम टाइम बाकी है एंड ऐसे में जिन स्टूडेंट्स ने अभी भी Paper 1 बिल्कुल नहीं पढ़ा तो उनके लिए एक आखिरी मौका भी आया है। इसमें हम आपकी बेस्ट प्रिपरेशन में मदद करेंगे, जिसके लिए कंप्लीट कोर्स मैं लॉन्च कर रही हूँ, जहां पर स्टूडेंट्स एग्जामिनेशन के डिफिकल्टी लेवल, लेटेस्ट क्वेश्चंस के पैटर्न के हिसाब से आपकी तैयारी करवाई जाएगी। डेली लाइव लेक्चर्स के साथ आपका पूरा सिलेबस कवर करवाने की भी श्योरिटी दी जाती है। आपकी कॉन्सेप्ट क्लैरिटी के साथ साथ एमसीक्यूज एंड सभी स्टेट्स के पीवाईक्यूज प्रैक्टिस करवाए जाएंगे। मॉक टेस्ट अवेलेबल है जिसमें guaranteed as it is questions exam में आपको देखने को मिलेंगे। साथ ही स्टूडेंट्स 2000 प्लस एमसीक्यू क्वेश्चन बैंक भी यहाँ पर आपको मिलेगा, जिसमें सभी स्टेट्स के यूनिट वाइज क्वेश्चंस हैं, वो भी आंसर्स एंड एक्सप्लेनेशन के साथ। फर्स्ट अप्रैल से अभी हम इसका एक न्यू बैच स्टार्ट करने वाले हैं। इस बैच के साथ स्टूडेंट्स इस कम टाइम में भी आप एग्जाम को क्वालिफाई कर सकते हो। गिवन नंबर्स पर जल्दी से कॉन्टैक्ट कर लीजिए। एंड इससे पहले फ्री वीडियोस देखनी है तो Global Online ऐप पर जाइए, स्टोर सेक्शन पर सर्च बार में कोर्स का नाम लिखना है। इसके कंटेंट पर जब जाओगे तो आपको यहाँ पर डिटेल्ड कोर्स मिलेगा। यकीन मानिए कि इस कोर्स के बाहर से आपको कुछ भी पढ़ने की जरूरत नहीं है। ये टेस्ट, ये नोट्स और जो वीडियोस हैं ये आपके Paper 1 के लिए काफी है। सिर्फ इसकी ही मदद से आप Paper 1 में 100 में से 80 प्लस स्कोर कर सकते हो। साथ ही लाइव लेक्चर्स को भी यहाँ पर रोज ज्वाइन कर सकते हो। यूनिट वाइज प्रिपरेशन आपको करवाई जाएगी। सो अभी भी कोई यूनिट अगर आपकी मिस हो रही है आप उस यूनिट से डायरेक्टली पढ़ना शुरू कर सकते हो। कोई भी कंफ्यूजन है तो गिवन नंबर्स पर व्हाट्सएप के थ्रू कॉन्टेक्ट कर लीजिए। सो देखिए स्टूडेंट्स, ये नोटिस अभी जारी हो चुका है एंड इस नोटिस में हम देखेंगे कि एग्जामिनेशन डेट्स जो है वो शेयर की गई है कि 28 अप्रैल 2024 को आप लोगों का ये एग्जामिनेशन कंडक्ट करवाया जाएगा। सो देखिए यहाँ पर वापस टेंटेटिव शेड्यूल जारी किया गया है, फाइनल डेट्स नहीं है अब यहाँ पर, लेकिन ये मत उम्मीद रखिएगा कि हर बार की तरह फिर आपका पेपर पोस्टपोन होगा, हर बार की तरह फिर आप लोगों को समय मिलेगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं हो सकता, ऐसे चांसेस कम है। ये चीज दिमाग से निकाल ही दीजिए।
और बस ये समझ कर चलिए कि 28 अप्रैल को आपका एग्जाम होने वाला है, उस अकॉर्डिंग अपनी तैयारी में आप सभी लगे रहिए, बिल्कुल भी चीजें मिस नहीं करनी है। जो अभी भी नहीं पढ़ा है Paper 1 तो अभी भी देख सकते हो, लगभग आपके पास 28 दिन का ही समय है, ठीक है। सो इन 20 डेज, 28 डेज में बहुत कुछ चीजें चेंज हो सकती हैं। आपको कॉन्सेप्ट्स भी पढ़ने हैं इस समय पे, आप लोगों को एमसीक्यूज भी प्रैक्टिस करने हैं, आपको पीवाईक्यूज को भी प्रैक्टिस करना है, मॉक टेस्ट भी देने हैं। सो ये सब चीजों को साथ में लेकर चलोगे अगले 28 डेज में तो मैं यकीन दिलाती हूँ कि Paper 1 में 100 में से 80 प्लस स्कोर आप सभी स्टूडेंट्स कर सकते हो। एंड स्टूडेंट्स यहाँ पर आपके लिए एक टेलीग्राम ग्रुप भी मैं लेकर आई हूँ जिसका नाम है Ankita Sood paper 1 preparation for UGC NET and SET. आप डायरेक्टली टेलीग्राम पे जाकर के उसको सर्च कर लीजिए, ठीक है। टेलीग्राम पर जाकर उस, अ, ग्रुप को सर्च कर लीजिए, उसको ज्वाइन कर लीजिए। जो भी लेटेस्ट नोटिफिकेशन होती हैं या जो भी इंफॉर्मेशन होती है या फिर जो भी आपके सवाल हैं उन सभी के आंसर्स आपको इस ग्रुप में ज़रूर मैं दे दूंगी, तो आप लोगों में कोई भी कंफ्यूजन नहीं रहेगा। एंड कम समय है, तैयारी में लगे रहिए, don't waste your time. And ये फ्री वीडियोस को ज़रूर देख लीजिए, आप लोगों को पता चलेगा कि कितना इंपॉर्टेंट है Paper 1 आपके सिलेक्शन के लिए। So thank you so much everyone for watching this video and I wish you all the very best.